नमस्कार दोस्तों, अपने रूम के साइज़ के हिसाब से कितने टन का AC बिठाना चाहिए उसका किस तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हैं और इसका एक सिंपल ट्रिक बताऊंगा जो एक मिनट के अंदर आप पता कर सकते हैं कि आपके रूम के लेंथ और विड्थ और हाइट के हिसाब से कितने टन का AC लगेगा या आपके ऑफिस के लेंथ, हाइट और विड्थ के हिसाब से कितने टन का AC आपको बिठाना चाहिए। इसका एक सिंपल तरीका मैं आपको बता देता हूँ। आपके रूम जो होता है या आपको कोई भी बेडरूम हो, हॉल हो या कोई ऑफिस हो आपका, उसके अंदर अगर आपको AC बिठाना है तो उसका पहले तो आप उसका लेंथ नापो, दूसरी चीज़ है इसका विड्थ नापो, तीसरी चीज़ है उसकी हाइट नापो, राइट। ये तीन चीज़ अगर आपके पास होगी तो आप इसका आ, कितने टन का AC है, कितने टन का AC बिठाना चाहिए उसका एक अंदाज़ा निकाल सकते हैं। उसका एक, एक मतलब एक एक्यूरेट तरीका मैं आपको बता दूंगा। जैसे कि आ, मैंने जैसे अभी बता दिया कि ये रूम है, सपोज ये रूम की हाइट जैसे दस फुट हाइट है, जो उसकी लेंथ है वो बारह फीट है, ये फीट में होना चाहिए सब चीज़ें, इंच में नहीं बता रहा हूँ मैं, फीट। और उसकी जो विड्थ है वो भी दस फीट है, बराबर। ये तीन चीज़ें आपको मिल गई, ये हो गई इसकी लेंथ, ये हो गई इसकी हाइट और ये हो गई उसकी विड्थ। अपने कमरे की, जो भी कमरा है आपका, जो भी रूम है, बेडरूम है, जो भी पकड़ के चलो, हॉल पकड़ो, जो आपको पकड़ना है, ये तीन चीज़ें आपके पास है। तो इसके बाद आपको पता है, इसको एक फॉर्मूला है इसका, जैसे फॉर्मूला का है इसका फॉर्मूला टन निकालने का आपने को कितने टन का AC बिठाना चाहिए। इसके अंदर थोड़े बहुत मतलब इसके वीक पॉइंट है, जैसे कि कभी-कभी छोटे जगह के अंदर बहुत ज़्यादा हीट लोड हो सकता है। जैसे कोई सर्वर रूम है तो सर्वर रूम के अंदर कैसा होता है, साइज़ कमरे का कम होता है, पाँच बाई छः का कमरा होता है, लेकिन उधर 2 टन का 3 टन का AC बिठाने की जरूरत होती है। क्यों? क्योंकि उधर हीट ज़्यादा जनरेट होती है। लेकिन जब अपना डोमेस्टिक यूज़ होता है, मतलब जब घर के अंदर अपन AC यूज़ कर रहे हैं तो उसको इस फॉर्मूले के तहत आप AC बिठा सकते हैं। तो टन निकालने का फॉर्मूला क्या है, मतलब एक सिंपल तरीका बता रहा हूँ। उसका सपोज लेंथ मल्टीप्लाई बाय उसका हाइट मल्टीप्लाई बाय उसका विड्थ डिवाइडेड बाय 1000, बराबर। तो इसको लेंथ कितनी है अपनी, लेंथ है 12 फीट, हाइट है 10 फीट और विड्थ है अपनी 10 फीट। उसको डिवाइड क्या करेंगे, 1000 से उसको डिवाइड करेंगे। 1000 से डिवाइड किया तो कितना आएगा ये, बार सॉरी बारह सौ डिवाइडेड बाय 1000, तो आएगा अपना 1.2 टन आएगा। 1.2 टन का तो AC नहीं मिलेगा, तो अपने को कितना बिठा सकते हैं इसके अंदर, 1.25 तक आप 1.25 के ऊपर रहेगा तो 1.5 टन का बिठाओ, 1.25 के नीचे रहेगा तो उधर 1 टन का AC बिठा सकते हैं। यहाँ पे 1 टन का AC सफिशिएंट रहेगा। अगर इसके अंदर सपोज कुछ हीट लोड है, कुछ हीट जनरेट करने वाली चीज़ है, जैसे बहुत सारे कंप्यूटर है या कुछ सर्वर टाइप के सिस्टम है, तो यहाँ पे आप उसके हीट लोड के हिसाब से आपको AC का साइज़ भी बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन एक जनरल तरीका बता रहा हूँ और एक एग्जाम्पल बता के मैं आपको दे देता हूँ। और एक रूम का अपन एग्जाम्पल है, सपोज किसी का एक हॉल है, हॉल की लेंथ गुनुले विड्थ गुनुले हाइट डिवाइडेड बाय 1000। उसकी लेंथ है हॉल के सपोज 15 फीट लेंथ है, विड्थ है उसकी 12 फीट और हाइट है 8 फीट और डिवाइडेड बाय 1000। तो इसका कितना कैलकुलेशन होता है मैं आपको बता देता हूँ।
तो इसका टोटल आएगा अपना one four four zero divided by one thousand, तो मतलब कितना आएगा one point forty four ton, right. ये टन निकालने का फॉर्मूला है अपना, राइट। तो 1.44 टन का तो AC नहीं मिलेगा, इसका मतलब अपने को 1.5 टन का AC यहाँ पे बिठाना पड़ेगा। एक सिंपल कैलकुलेशन, एक सिंपल तरीका, कमरे के हिसाब से AC को किस किस साइज़ का AC लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता कि भाई नया घर में शिफ्ट किया लेकिन कमरे का साइज़ तो दस बाय बारह बाय एट फीट है, तो कितना टन वैसे बिठाना चाहिए, तो उधर 1 टन का सफिशिएंट हो जाएगा, क्योंकि इधर हीट लोड नहीं होता। अपन 10-12 मंजिल की बिल्डिंग है और एक बेडरूम के अंदर एक से दो लोग अगर उधर आ, आते जाते हैं या उधर रहते हैं तो बड़े ज़्यादा यूनिट बिठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर कभी कभी कैसा होता है, अगर बड़े कमरे के अंदर जिधर इधर देखो इधर 1.44 इसका साइज आ रहा है, इधर अगर 1 टन का AC बिठा दिया तो क्या हो जाएगा, इसका जो आउटडोर है वो जल्दी कट ऑफ नहीं होगा। आउटडोर अगर कट ऑफ नहीं होगा तो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ जाएगा, क्योंकि उसके ऊपर हीट लोड ज़्यादा रहेगा वो AC के साइज़ के हिसाब से। अगर इधर 1 टन बिठाए तो, तो इधर कितना बिठाना चाहिए, 1.5 टन ही बिठाना चाहिए। अगर 1 टन बिठाया तो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन ज़्यादा होगा कंपेरेटिवली 1.5 टन के, ये बात समझ में ले लो। तो इधर 1 टन नहीं बिठाना चाहिए, उधर जिधर ज़रूरत है उसके हिसाब से AC बिठाओ। तो एक सिंपल तरीका है, इसका लेंथ, विड्थ और हाइट मेज़र करो, उसको फीट में, इंचेस में नहीं, मीटर में नहीं, फीट में मेजर करो, उसको 1000 से डिवाइड करो, जो भी साइज़ आएगा उतने हिसाब से उसको उधर AC बिठा दो। तो AC किस टाइप का AC बिठाना चाहिए, inverter AC बिठाना चाहिए या नॉन inverter AC बिठाना चाहिए, उसके रिगार्डिंग मैं अलग एक वीडियो बनाने वाला हूँ। तो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को अपने दोस्तों में और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए। Thank you everybody, thank you so much.